हेलो जय हिंद स्टूडेंट्स, आज मैं लेकर आई हूँ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हमारे प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, कुछ वन डे एग्जाम्स में आए हुए हैं, कुछ CDS में ही आए हुए हैं। उन क्वेश्चन से आज हम लोगों को ये पता चलेगा कि हमारे प्रीवियस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आए हैं और क्या-क्या ऐसा है जो हम लोगों ने कवर नहीं किया है। ठीक है, जो हम लोगों ने कवर नहीं किया है उससे रिलेटेड जो नई चीज़ें सीखनी है आज वो यहाँ पे सिखाऊंगी, और कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स जो chemistry के बचे हुए हैं वो अगले लेक्चर में आएंगे। अगले लेक्चर में उन सबका मैं कॉम्बिनेशन लेकर आऊंगी। बहुत छोटे-छोटे से जो टॉपिक्स बचे हुए हैं जिनके ऊपर एक पूरी क्लास नहीं हो सकती थी, उन टॉपिक्स का जो मिक्सचर है वो मैं नेक्स्ट क्लास में लेकर आने वाली हूँ और कुछ क्वेश्चंस और लेकर आऊंगी। आज यहाँ पे आज कुछ क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस करने वाले हैं, खुद को जज करेंगे कि कितना हमें आता है और साथ-साथ में ही नई चीजें यहाँ पे हमें काफी सारी सीखने को मिलेंगी। तो इस क्लास के बाद में अगर आपसे क्वेश्चंस कुछ नहीं भी बनते हैं तो हताश नहीं होना है, क्योंकि यहाँ पे गलत होंगे लेकिन एग्जाम में सही कर कर आओगे, और अगर क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो वेल एंड गुड। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। Let's begin. What are the topics to be covered? Everywhere we are gonna discuss just questions, nothing else. ठीक है, आज क्वेश्चंस और उनके कंसेप्ट्स को हम समझने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आ रहा है, which of the following potassium compounds is also known as pearl ash? तो ये जरा हमारा नया सा क्वेश्चन हो सकता है। कुछ कंपाउंड्स बेटा इतने फेमस से कंपाउंड्स होते हैं कि उनका एक स्पेसिफिक नाम होता है ड्यू टू सम रीजन। ठीक है, ऐसे जो फेमस कंपाउंड्स हैं उनका नाम याद रहना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल पर्ल ऐश यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि कौन सा ऐसा पोटेशियम कंपाउंड है जो इस नाम से जाना जाता है। तो बेटा इसका आंसर है B, K two C O three is also known as pearl ash. क्योंकि इसका रीजन ये है कि जब हम लोग पोटैश को पुराने ज़माने में बर्न करते थे टू रिमूव the impurities, तब क्या होता था, जो वाइट रेसिडुअल बचता था, ठीक है, उस वाइट रेसिडुअल को एज अ पर्ल अपीयरेंस माना गया, इसीलिए इसको नाम दे दिया गया पर्ल ऐश। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है, K two C O three which is potassium carbonate. ठीक है, कहाँ यूज होता है, तो ये यूज होता है हमारा ग्लास और सोप के प्रोडक्शन में यूज होता है हमारा पर्ल ऐश। सारे नाम देने के पीछे कोई ना कोई रीजन जरूर होता है, और इसका रीजन था जो उसको बर्न किया था, एक किल्न में बर्न किया था एक पोटैश को, तब क्या हुआ था, एक वाइट रेसिडुअल हमें मिला था। Next question, heavy metals got their name because as compare to other atoms they have. तो हेवी मेटल्स को हम हेवी मेटल्स क्यों बोलते हैं? बहुत इजी सी चीज़ है ये। हम लोग बोलते हैं कि जब हम लोगों ने न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव्स पढ़ा था या फिर हम लोगों ने दूसरे क्लासिफिकेशंस भी पढ़े थे, तब हम लोगों ने देखा था कि वो लाइटर मेटल्स के ऊपर तो सूट कर रहे थे, लेकिन हेवियर मेटल्स तक जाते जाते वो हमारा क्लासिफिकेशन सही नहीं हो रहा था। क्यों ऐसा था, आ, वो तो हम लोगों ने बाद में समझ लिया कि हम लोगों ने क्लासिफिकेशन ही सही नहीं किया था, बाद में मॉडर्न पीरियोडिक टेबल आई थी और उसमें उन्होंने सही क्लासिफिकेशन फिर अल्टीमेटली कर दिया था। ठीक है, अब हैवी मेटल्स को हैवी मेटल्स क्यों बोला जाता है? Just because of the name, क्योंकि उनका हायर एटॉमिक मास होते हैं। कौन से होते हैं? मरकरी हो गया, आर्सेनिक हो गया, एंटीमनी हो गया, ये सारे हैवी मेटल्स हैं। ठीक है, क्योंकि उनका एटॉमिक मास ज्यादा होता है इसीलिए उन्हें हैवी मेटल्स बोला जाता है। इसमें कंफ्यूजन हो सकता है, हमें लगता है कि बहुत इजी सा है, आंसर देखने के बाद तो लगा कि हाँ ये तो इजी सा है, नाम से ही समझ में आ रहा है, जो ज्यादा भारी है उसको हैवी बोलेंगे, लेकिन जब ऑप्शंस देखते हैं तब कंफ्यूज हो जाते हैं, इसीलिए इस क्वेश्चन को करना बेटा जरूरी था। चलो moving towards the next question. Which of the following compounds transforms baking soda into baking powder? हम लोगों ने सुना है बेकिंग सोडा के बारे में भी, बेकिंग पाउडर के बारे में भी, दोनों ही घर पे यूज होते हैं, बेकरी में यूज होते हैं। तो ऐसा कौन सा कंपाउंड है जो इनको कन्वर्ट करता है, बेकिंग सोडा को कन्वर्ट करता है बेकिंग पाउडर के अंदर? तो बेटा हमारा आंसर जाएगा K H C four H four O six. ये ही ऐसा कंपाउंड है जो कन्वर्ट कर पाता है बेकिंग सोडा को बेकिंग पाउडर में। तो बेकिंग सोडा बेटा क्या होता है? वो होता है हमारा सोडियम का bicarbonate. Sodium hydrogen carbonate is our baking soda. और बेकिंग पाउडर क्या होता है बेटा? Baking soda plus acid, plus acid blend जब कर देते हैं हम, तब उससे क्या बनता है? हमारा बेकिंग पाउडर बनता है। इस चीज को हम लोग ध्यान रखेंगे, ये ध्यान रखने वाली चीज है। Make a double star on it. चलो next, at room temperature the metal that remains liquid is. तब जब हम लोगों ने मेटल्स और नॉन मेटल्स के फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ा था, तब मैंने तुम लोगों को ये बताया था कि सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे ही हम लोग मेटल्स और नॉन मेटल्स को उनका दर्जा नहीं दे सकते, क्योंकि कुछ एक्सेप्शंस आ जाते हैं हमारे पास में। फॉर एग्जाम्पल, एक मेटल ऐसा भी है जो लिक्विड रहता है रूम टेम्परेचर में, जो हमारे थर्मोमीटर्स में यूज होता है। आया समझ? कौन सा? मरकरी। मरकरी एक ऐसा मेटल है जो हमारे रूम टेम्परेचर पे भी लिक्विड स्टेट में रहता है। चलिए moving towards the next question. What happens when potassium fire in laboratory is extinguished by pouring water? अगर हमारे लैबोरेटरी में पोटेशियम की वजह से आग लगी है और उसको तुमने अगर उसमें पानी डाल दिया तो क्या होगा? ये मैंने तुम लोगों को जब मेटल्स की रिएक्टिविटी पढ़ाया था तब बताया था कि कुछ ऐसे मेटल्स होते हैं जो वाटर से बहुत ज़्यादा विगरसली रिएक्ट करते हैं, जिसमें से एक पोटेशियम भी था। तो पोटेशियम की वजह से आग लगी है, उसमें तुमने और पानी अगर डाल दिया तो क्या होगा बेटा, और ज़्यादा आग फैल जाएगी। There will be increase in the fire intensity, क्योंकि जब पोटेशियम, जब किसी मेटल में आग लगी है तब क्या इवॉल्व होता है, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है, और हाइड्रोजन गैस खुद ही इतनी इन्फ्लेमेबल होती है कि वो और आग पकड़ लेगी और फायर की इंटेंसिटी बेटा और ज्यादा बढ़ जाएगी। ये है रियल लाइफ एप्लीकेशन हमारे हर चीज को पढ़ने का कि अगर हम ऐसे मेटल्स जो ऑलरेडी ही पानी से बहुत विगरसली रिएक्ट करते हैं उनको और उनकी वजह से जो आग लगी है उसमें पानी डाल दोगे तो आग बढ़ेगी ही, बुझेगी नहीं। इस चीज़ को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमने मेटल्स की रिएक्टिविटी सीरीज देखी थी, उसी से हमें पता चला था कौन से वाटर के साथ ज़्यादा रिएक्टिव होंगे, कौन से नहीं होंगे बच्चे। Next question, the alum that is used for purifying water is. तो बहुत सारे घरों में, घरों में पहले यूज होता था, एलम यूज होता था। एलम जिसको हम फिटकरी बोलते थे, आ, पानी को प्योरीफाई करने के लिए। आजकल तो reverse osmosis system, RO system आ गया है, लेकिन पहले फिटकरी को इस्तेमाल किया जाता था, आ, वाटर को प्योरीफाई करने के लिए। तो इनमें से वो कौन सा एलम था जो यूज एक्चुअल में किया जाता था? फिटकरी जिसको हम बोलते हैं वो क्या था इसमें से? तो बेटा आंसर जाएगा पोटाश एलम। बेटा पोटाश एलम का ये फॉर्मूला होता है K two S O four dot A L two S O four three dot twenty four H two O. Twenty four H two O additional water molecules, water of crystallization add किया है। अब यहीं से तुमको समझ में आ रहा होगा कि ये सॉल्ट है और कौन सा सॉल्ट है, तो ये डबल सॉल्ट है। It is a double salt. मैंने तुम लोगों को जब सॉल्ट्स पढ़ाया था मेटल्स नॉन मेटल्स के पहले एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स में, तब मैंने तुम लोगों को बताया था कि अलग-अलग प्रकार के सॉल्ट्स होते हैं। कुछ एसिडिक सॉल्ट्स होते हैं, कुछ बेसिक सॉल्ट्स होते हैं, कुछ नॉर्मल सॉल्ट्स होते हैं, कुछ डबल सॉल्ट्स होते हैं इसकी तरह। तो उसका एग्जाम्पल है पोटैश एलम और इसका फॉर्मूला आप लोग याद रखेंगे और ये भी याद रखेंगे कि यहाँ पे 24 वाटर मॉलिक्यूल्स अटैच्ड होते हैं और इसी को यूज किया जाता था वाटर को प्योरीफाई करने के लिए। Next question, the percentage of silver in German silver is. तो जर्मन सिल्वर जो हमारा कंपाउंड होता है, ठीक है, जो जर्मन सिल्वर होता है वो बहुत सारे ज्वेलरीज में यूज होता है, ठीक है। मम्मी लोग जर्मन सिल्वर जैसे शॉप पे जाते हैं तो कुछ जर्मन सिल्वर के इंस्ट्रूमेंट, ऑर्नामेंट्स, इंस्ट्रूमेंट्स बोल रही हूँ, ऑर्नामेंट्स भी होते हैं, ठीक है। क्या उसमें सिल्वर का कौन कितना परसेंटेज होता है जो उसको एक्चुअल में जर्मन सिल्वर बनाता है, ये भी सोचने की बात है। नाम में तो सिल्वर है लेकिन परसेंटेज ऑफ सिल्वर इसमें कितना होता है बेटा? परसेंटेज ऑफ इसमें सिल्वर होता है 0%। इसको जर्मन सिल्वर क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसकी अपीयरेंस सिल्वर जैसी होती है बेटा, इसमें सिल्वर एक्चुअल में नहीं होता है, ठीक है। Silver is a very costly metal, तो इसका एक थोड़ा चीप सब्सटीट्यूट हो जाता है हमारा जर्मन सिल्वर। एक्चुअल में इसमें क्या-क्या मौजूद होता है? तो इसमें मौजूद होता है copper, zinc, nickel, sometimes lead and tin are also present in German silver. तो इन सब का अलॉय होता है बेटा हमारा German silver. Next question, which of the following alloys contain copper and zinc? तो कुछ ऐसे बहुत फेमस अलॉयज हैं बेटा जो हमें जिनका, अ, कंपोजिशन याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। उनमें से एक ऐसा अलॉय है जिसमें कॉपर और जिंक मिले हुए होते हैं, तो वो कौन सा अलॉय है आप मुझे ये बताइए।
तो बेटा वो अलॉय हमारा हो जाता है ब्रास। ब्रास एक ऐसा अलॉय है जो किसका बना होता है? कॉपर एंड जिंक का बना होता है। हम ब्रास की बहुत सारी चीजें देखते ही हैं हमारे आसपास, ठीक है। इसी से मिलता जुलता है ब्रॉन्ज। ब्रॉन्ज मेडल थर्ड आने वाले को मिलता है, वो किसका बना होता है बेटा? तो वो हमारा बना होता है कॉपर एंड टिन का। किसका बना होता है? कॉपर का और टिन का बना होता है हमारा ब्रॉन्ज। तो इन दोनों को याद रखेंगे, इन दोनों में यूजुअली बच्चों को कंफ्यूजन होता है जो तुम लोगों को नहीं होगा, इसका बेटा ध्यान रखेंगे। Next question, name the metal that can be easily cut with a knife. तो ये एक और सॉफ्ट मेटल है जिसको आराम से नाइफ से भी कट किया जा सकता है। जो एक हिंट दे देती हूँ, जो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव हो जाता है पानी के साथ में, एक ऐसा मेटल है जिसका हमने एक्सेप्शन पढ़ा था जब हम लोगों ने metals and non metals, non metals के फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में बात किया था। तो बेटा इसका आंसर हमारा जाता है सोडियम। दूसरे ऑप्शंस देखेंगे तो ऐसे ही अपने आप भी बता सकते हैं कि कॉपर को हम लोग नाइफ से काट सकते हैं क्या? नहीं काट सकते। गोल्ड को काट सकते हैं? नहीं काट सकते। एल्यूमिनियम के जो बर्तन हम देखते हैं क्या काट सकते हैं उनको नाइफ से? नहीं काट सकते बेटा। सोडियम बहुत ही सॉफ्ट मेटल होता है, नाइफ से आसानी से कट जाता है, बहुत रिएक्टिव भी होता है, रिएक्टिविटी सीरीज में काफी ऊपर भी होता है। तो सोडियम के बारे में हम ये चीजें बेटा याद रखेंगे। It can be easily cut with a knife. Next question, an extremely hot copper wire, यहाँ पे हॉट लगा लेना, an extremely hot copper wire reacts with steam to give. तो कॉपर वायर जो होता है वो स्टीम के साथ में रिएक्ट करके क्या देता है हमें ये बताना है। तो कॉपर जब स्टीम के साथ में रिएक्ट करता है बेटा तब वो हमें देता है सी यू ओ, ये हमें याद रखना है। उसके बाद में which of the following metals is present, वहां पे ये प्रेजेंट हो जाएगा। Which of the following metals is present in brass, bronze and German silver? तो इन तीनों के, इन तीनों अलॉयज के हम लोगों ने कंपोजिशंस ऑलरेडी देख लिए हैं। हमको पता है कि ब्रास किसका बना होता है, ब्रॉन्ज किसका बना होता है, जर्मन सिल्वर में कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं। तो अगर उन सब में से कॉमन निकाला जाए तो यहाँ पे आ रहा है हमारा कॉपर, जो कि कॉमन है तीनों के अंदर, ठीक है। तो इस चीज को हम ध्यान रखेंगे। अलॉयज जो बहुत फेमस से अलॉयज हैं उनको ध्यान रखना हमारे लिए बेटा जरूरी हो जाता है। Next question, lunar caustic is, अब फिर से एक नाम आ गया है हमारे सामने, ल्यूनार कॉस्टिक, ठीक है। जैसे पर्ल ऐश आया था ना, उसी तरह से यहाँ पे आ गया है ल्यूनार कॉस्टिक। तो ल्यूनार कॉस्टिक किसको बोला जाता है ये आप मुझे बताइए, क्या आपको इसके बारे में आइडिया है?
अगर नहीं है तो मैं बता देती हूँ। बेटा ये होता है हमारा सिल्वर नाइट्रेट। सिल्वर नाइट्रेट को हम ल्यूनार कॉस्टिक भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि जब ये स्किन के कांटेक्ट में आता है या फिर किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड के कांटेक्ट में आता है तब ये रिड्यूस हो जाता है। क्या देता है रिड्यूस होकर? रिड्यूस होकर ये देता है मेटालिक सिल्वर। मेटालिक सिल्वर देता है जो कि जिसका कलर किसके जैसा होता है? ल्यूनार आयरन के जैसा इसका कलर होता है। ठीक है, एकदम व्हाइटिश सा कलर होता है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? ल्यूनार कॉस्टिक। ठीक है, मेटालिक सिल्वर में कन्वर्ट हो जाता है जब किसी ऑर्गेनिक सरफेस के ऊपर ये पड़ता है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है silver nitrate on touch with skin या फिर any organic compound metallic silver में रिड्यूस हो जाता है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, it reduces to metallic silver which is having a colour like the lunar iron. ठीक है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? ल्यूनार कॉस्टिक बोला जाता है। अब मुझे तुम लोग एक बार आ, ये बता देना कमेंट्स में कि हमने कॉस्टिक पहले भी पढ़ा था, कहाँ पढ़ा था? ठीक है, कहाँ पढ़ा था हम लोगों ने? कॉस्टिक सोडा पढ़ा था, कॉस्टिक पोटैश पढ़ा था, कहाँ पढ़ा था ये मुझे बता देना। ठीक है, next question, cyanide process is used in the extraction of. Cyanide का जो प्रोसेस होता है वो किसके एक्सट्रैक्शन में काम आता है? तो बेटा ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसीजर होता है कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट मेटल्स के एक्सट्रैक्शन के लिए, जिनमें से एक मेटल होता है हमारा एजी। ठीक है, what is Ag? It is silver. ठीक है, साइनाइड प्रोसेस जो होती है उसमें क्या होता है बच्चे कि उसमें गोल्ड और सिल्वर जैसे जो मेटल्स होते हैं उनको उनके ओर से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, इसलिए थोड़ा सा एक खास सा ये हमारा एक्सट्रैक्शन का प्रोसीजर हो जाता है। क्या किया जाता है उसमें? Dilute solution of KCN and NaCN में हम उसको डालते हैं। ठीक है, और फिर हमें क्या मिलता है? जो ओर है उसका, जो ओर से एक्सट्रैक्शन हम करते हैं उसमें किसमें डालते हैं हम? डाइल्यूट सोल्यूशंस होते हैं KCN और NaCN के, उसमें हम डाल देते हैं तो हमें क्या मिल जाता है? हमें गोल्ड और सिल्वर मिल जाता है। और इसको मैक आर्थर फॉरेस्ट प्रोसेस के नाम से भी जाना जाता है, इस पे डबल स्टार लगा लेना। साइनाइड प्रोसेस भी और मैक आर्थर फॉरेस्ट प्रोसेस के नाम से भी इसको बेटा जाना जाता है। Next question, the percentage of gold in 21.6 carat of gold is. तो अब इसको कैसे कैलकुलेट करें? हमें ये पता है कि 24 कैरेट गोल्ड, जो 24 कैरेट गोल्ड होता है वो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ गोल्ड होता है। उसमें हम कुछ चीजें मिलाते हैं, ठीक है, to make the to make ornaments. जो 24 कैरेट गोल्ड होता है वो तो बहुत ही सॉफ्ट होता है, ठीक है, उसको ऑर्नामेंट्स में कन्वर्ट करने के लिए उसमें बहुत सारे हम मेटल्स मिलाते हैं, उसको अलॉय वगैरह बना देते हैं, और अल्टीमेटली उसमें जो 24 कैरेट होता है वो फिर कम कैरेट का हो जाता है, उसकी प्योरिटी कम हो जाती है। ठीक है, अब अगर हमारे पास में ये क्वेश्चन आता है कि हमें ऐसे ही किसी को कन्वर्ट करना है कि उसमें कितना परसेंटेज ऑफ गोल्ड होगा, 24 में अगर 100 है, तो 21.6 में कितना होगा, बस इतना सा बताना है। तो फॉर्मूला क्या होगा, गिवन जो हमारे पास कैरेट है अपॉन 24 इंटू हंड्रेड, बस इतना सा हमें करना है और हमारे पास आंसर आ जाएगा। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तब हमारे पास आंसर आएगा 90%। तो 90% गोल्ड मौजूद है 21.6 कैरेट गोल्ड में। 24 में 100 था ना, तो 21.6 में कितना होगा, 100 अपॉन 24 इंटू 26। इतना आसान सी चीज़ है, कुछ इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। तो ये समझना ज़रूरी है। अब moving towards the next question, gold dissolves in aqua regia to produce. तो हम लोगों ने एक्वा रीजिया की बात पहले भी की थी, इसको रॉयल वाटर के नाम से भी जाना जाता है। क्यों जाना जाता है रॉयल वाटर के नाम से? क्योंकि ये ऐसे मेटल्स को डिसॉल्व करता है जो कोई और डिसॉल्व नहीं कर पाता, और वो जो मेटल्स हैं वो है रॉयल मेटल्स, जैसे कि हमारा गोल्ड हो गया, जैसे कि हमारा सिल्वर हो गया। ये बहुत नॉन रिएक्टिव मेटल्स होते हैं, इसीलिए ये डिसॉल्व नहीं करते दूसरी चीज़ों में, पर एक्वा रीजिया ऐसा सोल्यूशन होता है जिसमें ये डिसॉल्व कर जाते हैं। And since these are royal metals, therefore aqua regia is also known as बेटा रॉयल वाटर, इसीलिए इसको रॉयल वाटर भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है कॉम्बिनेशन रॉयल वाटर का, तो वो होता है दो हमारे एसिड्स HCl और HNO3 का कॉम्बिनेशन होता है थ्री इस टू वन में। इस चीज को तुम लोग याद रखोगे बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। एक्वा रीजिया का कंपोजिशन के ऊपर पहले भी क्वेश्चंस आए हैं, आगे भी मुझे लगता है आते रहेंगे क्योंकि एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब जब गोल्ड एक्चुअल में डिसॉल्व हो जाता है एक्वा रीजिया में तो वो क्या बनाता क्या है, तो बेटा आंसर जाएगा A A U C L four, जिसको हम क्लोरोऑरिक एसिड भी बोलते हैं, ठीक है। भी बोल, बोलते हैं क्या, इसका तो नाम ही क्लोरोऑरिक एसिड है। क्या हो गया, A U C L four, ठीक है। क्लोरोऑरिक एसिड बनता है जब हम लोग गोल्ड को डालते हैं एक्वा रीजिया में। और एक्वा रीजिया क्या क्या है कंपोजिशन, ये मैंने बता ही दिया है। देखो बेटा HNO3 और HCl खुद में ही बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड्स हैं, लेकिन ये भी गोल्ड और सिल्वर को डिसॉल्व नहीं कर पाते अनलेस एंड अनटिल इनको इस स्पेसिफिक कंसंट्रेशन में मिलाया जाए, सिर्फ तभी ये हमारे गोल्ड और सिल्वर को डिसॉल्व कर पाते हैं। This should be clear. Next question, the symbol of tin is. Tin का सिंबल क्या है? हम लोगों ने ये पढ़ा था कि सबसे पहले डॉल्टन ने बहुत सारे सिंबल्स दिए थे एलिमेंट्स के, ठीक है, बहुत सारे सिंबल्स दिए थे, लेकिन वो हम लोगों को याद करने के लिए इजी नहीं थे, इसीलिए फिर IUPAC आया था, और आईयूपीएसी ने सारे एलिमेंट्स को कुछ सिंबल्स दिए थे उनके नाम के बेसिस पे, ठीक है, उनके नाम के बेसिस पे उन्होंने उन्हें सिंबल्स दिए थे। बोला था लैटिन नाम हो, ग्रीक नाम हो या इंग्लिश नाम हो, उसके स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट्स जो होते हैं उनको हम लेंगे उनका नाम रखने के लिए। पहला वाला जो अल्फ़ाबेट होगा वो कैपिटल में होगा, दूसरा वाला जो अल्फ़ाबेट होगा वो स्मॉल में होगा। तो यहाँ पे टिन की अगर हम बात करें तो ऐसे तो टी आई होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। टिन का नाम स्टैनस भी होता है, ठीक है, और स्टैनस से आ जाता है एस एन, करेक्ट आंसर हो जाएगा एस एन। इसी ही तरह बहुत सारे अलग-अलग नाम भी होते हैं। कॉपर को हम सी यू बोलते हैं क्योंकि क्यूप्रस उसका नाम हो जाता है, ठीक है। इसी तरह बहुत सारे अलग-अलग होते हैं हमारे एलिमेंट्स। कैल्शियम हो गया तो उसका इंग्लिश से ही नाम आ रहा है तो कैल्शियम का हम सी ए ही लिख देते हैं। मैग्नीशियम में हम एम जी लिखते हैं क्योंकि एम ए जो है वो मैंगनीज के लिए रिजर्व्ड है, इसीलिए मैग्नीशियम को भी हम मैंगनीज नहीं बोल देते तो उसको हमने मैग्नीशियम बोल दिया, ठीक है। उसके बाद कॉपर का नाम हम सी ओ से ही लिख देते हैं, ठीक है। आयरन को हम फेरस बोलते हैं, इसीलिए एफ ई उसका नाम हो जाता है। तो बेटा इसी तरह से सारे एलिमेंट्स के नाम होते हैं और ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। Next, the catalyst used in hydrogenation of oil is. तो बेटा हाइड्रोजनेशन क्या है ये मैंने बताया था। Addition of hydrogen, addition of hydrogen हो रहा था और हम लोग क्या कर रहे थे, अनसैचुरेटेड को अनसैचुरेटेड से हम लोग सैचुरेटेड कंपाउंड्स बना रहे थे। For a quick revision, unsaturated कौन से कंपाउंड्स होते हैं जिनके पास में डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड मौजूद था, सैचुरेटेड जिनके बीच में एक सिंगल बॉन्ड मौजूद था। अब जब इसमें हम हाइड्रोजन ऐड कर देंगे, एक बॉन्ड हटाएंगे और यहाँ पे एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड कर देंगे, या फिर यहाँ पे एक बॉन्ड हटाएंगे, हाइड्रोजन हाइड्रोजन ऐड कर देंगे, उसको हम लोगों ने क्या बोला था, हाइड्रोजनेशन का प्रोसेस बोला था। और उसमें बेटा तीन हमारे जो कैटलिस्ट्स हैं वो यूज होते हैं। निकल यूज होता है, प्लैटिनम यूज होता है, पैलेडियम यूज होता है। निकल जो हमारा यूज होता है वो 200 डिग्री सेल्सियस के ऊपर यूज होता है, लेकिन प्लैटिनम हो गया और जो हमारा पैलेडियम हो गया, ये दोनों हमारे नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे भी हाइड्रोजनेशन करवा सकते हैं, लेकिन ये बहुत कॉस्टली होते हैं, इसीलिए जनरली हम निकल को यूज़ करते हैं। तो तीन एलिमेंट्स हैं जो एज अ कैटलिस्ट यूज़ होते हैं। बेटा कैटलिस्ट का मतलब भी मैंने बताया था, जो किसी भी रिएक्शन की जो स्पीड है उसको बढ़ा या कम कर सकते हैं। बढ़ा रहे हैं तो पॉजिटिव कैटलिस्ट बोलते हैं, कम कर रहे हैं तो नेगेटिव कैटलिस्ट बोलते हैं। और ये रिएक्शन में पार्ट तो नहीं लेते हैं, लेकिन रिएक्शन की स्पीड को जरूर इफेक्ट करते हैं, या तो बढ़ा देते हैं या तो कम कर देते हैं, इन्हीं को हम कैटलिस्ट बोलते हैं। हाइड्रोजनेशन की प्रोसेस में तीन कैटलिस्ट यूज होते हैं, कौन-कौन से? निकल यूज होता है, पैलेडियम यूज होता है प्लैटिनम यूज होता है। प्लैटिनम और पैलेडियम दोनों रूम टेम्परेचर पे कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़े कॉस्टली मेटल्स हैं। निकल 200 डिग्री सेल्सियस पे करता है, लेकिन हमारे पास ये अवेलेबल होता है, इसीलिए हम निकल पे आंसर लगाएंगे। यहाँ पे मोस्टली तो दोनों ऑप्शन साथ में नहीं आने चाहिए, लेकिन अगर आ गया है तो हम निकल को आंसर चूज करेंगे। Next, which of the following alkaline earth metal is used in manufacture of aeroplane parts? तो बेटा ये ऑप्शंस मैंने गलत लिखवा दिए थे, ठीक है। ऑप्शंस जो मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं उनमें से हमें बताना है कि कौन सा मेटल यूज होता है हमारा एरोप्लेन पार्ट्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए। तो इसमें एक एक करके हम देखते हैं। जो हमारा कॉपर होता है वो बहुत ही अच्छा कंडक्टर होता है, it's a very good conductor of electricity, therefore इसको केबल्स वगैरह में यूज किया जाता है, ठीक है। जिंक की अगर हम बात करें तो जिंक को हमने सैक्रिफाइशियल मेटल बोला था क्योंकि ये गैल्वनाइजेशन में यूज हो रहा था। इसको हम लोगों ने आयरन के ऊपर चढ़ाया था जिससे आयरन का ऑक्साइड ना बन पाए, ये अपना ही ऑक्साइड बना लेगा, ठीक है, और सेक्रीफाइस कर देगा खुद को आयरन को बचाने के लिए, इसलिए इसको सैक्रिफाइशियल मेटल हमने बोला था, याद हो तो, ठीक है। आयरन की अगर हम बात करें तो आयरन स्टील बनाने के काम आता है, ठीक है। स्टील जो बहुत ही कॉमनली यूज होता है हमारे आसपास बहुत सारी चीज़ों में, तो उसको बनाने के काम कौन आता है? आयरन आ रहा होता है। एल्यूमिनियम की अगर मैं बात करूं तो it is a very light metal, it is a very light metal जो बहुत लंबे टाइम तक बिना कोरोड हुए रह सकता है, ठीक है। It does not corrode easily, और सिंस ये कोरोड इजीली नहीं होगा और लाइट भी है, इसीलिए इसको एरोप्लेन्स में बेटा यूज़ किया जाता है, क्योंकि एरोप्लेन में हम ज़्यादा हैवी वेट वाला नहीं लगा सकते मेटल, लाइट मेटल की ज़रूरत होती है हमें, और वो कौन है? एल्यूमिनियम है, ठीक है। और ये कोरोड भी नहीं होता ईजिली, इसीलिए इसको हम एरोप्लेन पार्ट्स में बनाने में यूज़ करते हैं। Correct answer will be fourth, aluminium. Next question, calcium decomposes in water and liberates. तो मैंने तुम लोगों को बताया था कि कैल्शियम एक मेटल है, कोई भी मेटल जब पानी के साथ में मिलता है तब वो क्या लिबरेट करता है? वो लिबरेट करता है respective hydroxide plus hydrogen gas. और हाइड्रोजन गैस कैसे निकलती है? It comes along with bubbles and a brisk effervescence.
ब्रिस्क एफर्वेसेंस के साथ में, और एक पॉपिंग साउंड जनरेट करती है। अगर कोई हम लोगों ने एक बीकर लिया, ठीक है, बीकर लिया या टेस्ट ट्यूब लिया, ठीक है, टेस्ट ट्यूब से अगर आ, हमने कोई भी उसमें ऐसा रिएक्शन किया जिसमें हाइड्रोजन गैस अगर निकल रही है, ठीक है, ये हमारा टेस्ट ट्यूब और यहाँ से सपोज हमारी हाइड्रोजन गैस निकल रही है, ठीक है, तो इसको चेक कैसे करेंगे? एक माचिस की तीली लेकर आओ यहाँ पे, ठीक है, एक माचिस की तीली लेकर आओ, जैसे ही इसके पास लेकर आओगे वैसे ही ऐसी पॉपिंग सी आवाज आएगी, पॉपिंग आवाज, ठीक है, a popping sound comes, popping sound आता है, बबल्स का फॉर्मेशन होता है, ब्रिस्क एफर्वेसेंस होता है। मैंने पहले तुम लोगों को मेटल्स नॉन मेटल्स वाले में बताया था कि ये बबल्स जो फॉर्म होते हैं वो कुछ स्पेसिफिक मेटल्स जो होते हैं उनको पानी के ऊपर या फिर किसी भी सोल्यूशन के ऊपर तैराने में मदद करते हैं। पानी, क्योंकि पानी के साथ ही रिएक्ट कर रहा है तो पानी के ऊपर तैरता है वो मेटल, ठीक है। उसका नाम मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में बता दो, क्या तुम लोगों को याद है वो मेटल्स जो कि पानी के साथ रिएक्ट करके जब बबल्स उसके आसपास फॉर्म हो जा रहे थे तब वो उसके ऊपर फ्लोट कर रहे थे बेटा। तो इसका आंसर मुझे बता देना कमेंट सेक्शंस में। यहाँ क्या होगा आंसर? यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन गैस का एवोल्यूशन होगा, ठीक है। साथ में क्या बन रहा होगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। मेटल पानी के साथ रिएक्ट करके रिस्पेक्टिव हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस बनाता है। नेक्स्ट, स्ट्रॉन्शियम जब बर्न करता है ऑक्सीजन में तो क्या बनाता है? तो बेटा स्ट्रॉन्शियम जब बर्न करेगा तब वो ऑक्साइड बनाएगा। कैसा ऑक्साइड बनाएगा? एसआरओ का फॉर्मेशन वो कर रहा होगा, जिस तरह बेरिलियम का भी हमने देखा था, तो यहाँ पे भी ये ऑक्साइड बना रहा होता है एसआरओ। अब देखो यहाँ पे हमें एक एक जो एलिमेंट है उसको मैच करना है उसके रिस्पेक्टिव काम के साथ में। तो इसको जरा सोचो कि हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जब भी तुम्हारे पास मैचिंग आए ना तो सबसे पहले जो तुम्हें आता है उसको करके, और जो आंसर नहीं हो सकता है उसको सबसे पहले एलिमिनेट कर दो। This is known as elimination method, और यही हम यहाँ पे करने वाले हैं। डार्क रेड लिक्विड तो थोड़ा सा टफ हो सकता है, ठीक है। A metal that is used in jewellery, तो ज्वेलरी में कौन सा इनमें से मेटल यूज हो सकता है? Neon, bromine, sodium, gold, nitrogen. Gold use हो सकता है मैम, तो ठीक है। तो बी का फोर किस किस में दिया हुआ है? बी का फोर इसमें दिया हुआ है, बी का फोर तो सिर्फ इसी में दिया हुआ है, तो हमको सिर्फ एक ही आंसर पता था और हम लोगों ने इसका आंसर लगा दिया ए, ठीक है। हमें और कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ी। इसी को बोलते हैं बेटा एलिमिनेशन टेक्निक की अगर दूसरी चीजें ना भी आती हो तो काम चल जाएगा। इसी तरह से हमें स्मार्टली क्वेश्चंस को आंसर करना है। चलो दूसरे भी देख लेते हैं, दूसरे क्या बोल रहे हैं। अ टोटली इनर्ट गैस, तो इनर्ट की अगर मैं बात करूं तो इनर्ट का मतलब होता है बेटा जो बहुत कम रिएक्ट करता है, जो रिएक्ट ही नहीं करता है, ठीक है, बहुत मुश्किल से रिएक्ट करता है। क्यों रिएक्शन क्यों होते हैं? क्योंकि रिएक्शन करने के लिए स्टेबिलिटी, हम मतलब स्टेबल होने के लिए हम किसी भी चीज़ से रिएक्ट करते हैं, ठीक है। अब स्टेबल होने का मतलब क्या है? आउटर मोस्ट जो हमारा आउटर मोस्ट शेल होता है उसमें ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए, ऑक्टेट रूल मैंने बताया था, ठीक है। उस ऑक्टेट को ही कंप्लीट करने के लिए ये सारी कहानी चलती है, सारी रिएक्टिविटी चल रही होती है। तो ये जो इनर्ट होते हैं, इनर्ट गैसेस होते हैं, नोबल गैसेस जिनको हम बोलते हैं, उनका ऑलरेडी जो आउटर मोस्ट ऑक्टेट होता है बेटा वो कंप्लीट होता है, इसीलिए ये ऑलरेडी बेटा स्टेबल होते हैं। तो यहाँ पे कौन सा है हमारा नोबल गैस? तो बेटा वो है नियॉन, ठीक है, वो है हमारा नियॉन, सी का फर्स्ट, बिल्कुल। अब a reactive metal that explodes in water, ऐसा कौन सा मेटल है जो एक्सप्लोड कर जाता है पानी में जाके? तो रिएक्टिविटी सीरीज वापस देख लेना, मैं बार बार बोल रही हूँ, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उसमें हमारा बहुत ऊपर आ जाता है sodium metal, potassium metal, highly reactive with water, they react vigorously with water. एकदम अगर पानी में डाल दोगे तो भैया आग लग जाती है, इतना ज़्यादा रिएक्टिव होता है। कुछ कुछ ऐसे मेटल्स होंगे, हम जैसे जैसे रिएक्टिविटी सीरीज में नीचे जाते जाते हैं वैसे कुछ ऐसे मेटल्स होते हैं जो हमारे हॉट वाटर के साथ में रिएक्ट करते हैं, ठीक है, वो कोल्ड वाटर वगैरह के साथ रिएक्ट नहीं करेंगे, नॉर्मल पानी तो छोड़ो, उनको हॉट वाटर चाहिए। कुछ स्टीम के साथ में रिएक्ट करते हैं, कुछ कोल्ड वाटर के साथ में भी रिएक्ट कर जाते हैं। तो रिएक्टिविटी सीरीज से पता चलता है। बिल्कुल यहाँ पे a reactive metal that explodes in water, तो कौन सा मेटल है? वो है सोडियम, ठीक है। अब हमारा क्या बचता है? अ डार्क रेड लिक्विड। तो ये याद रखना, ब्रोमीन जो होता है it's a dark red liquid, ठीक है। This is a thing to be remembered बच्चा। यहाँ पे एक और चीज याद रखने वाली हो जाती है जो मैंने तुम लोगों को पहले भी बताया था, एक ऐसा नॉन मेटल जो एज लिक्विड एग्जिस्ट करता है हमारे रूम टेम्परेचर पे, तो वो भी तो ब्रोमीन ही था। तो ब्रोमीन हमारा एक ऐसा नॉन मेटल था जो लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे। Next question, magnesium does not decompose in, ठीक है, तो यहाँ पे फिर से वही आ गया कि कौन से ऐसे मेटल्स होते हैं जो ज्यादा रिएक्टिव हो जाते हैं, ठीक है, जो पानी के साथ में रिएक्ट कर लेते हैं, कौन से मेटल्स होंगे जो रिएक्टिविटी सीरीज में सबसे ऊपर होंगे। अब मैग्नीशियम कहाँ आता है रिएक्टिविटी सीरीज में? अगर हम मैग्नीशियम की बात करें तो भैया वो थोड़ा नीचे आता है रिएक्टिविटी सीरीज में, इसीलिए वो एटलीस्ट कोल्ड वाटर में तो डिकम्पोज नहीं होगा मैम, है ना बच्चे? कोल्ड वाटर में तो एटलीस्ट नहीं होगा, उसको भैया हॉट वाटर या स्टीम की जरूरत पड़ जाएगी डिकम्पोज होने के लिए, और तब भी वो फ्लोट करने लगता है। ये तो मैंने आंसर बता दिया, लेकिन और भी मेटल्स होते हैं जो फ्लोट करते हैं, तो उसका आंसर मुझे कमेंट्स में बताना, ठीक है। देखो magnesium does not decompose in cold water, क्योंकि वो थोड़ा कम रिएक्टिव होता है, इसीलिए उसको वाटर के साथ में थोड़ी हीट की जरूरत भी पड़ती है वाटर में रिएक्ट करने के लिए, ठीक है। Okay, now next question, which of the following is the composition of carnallite? तो ये कार्नलाइट जो होता है इसका क्या कंपोजिशन होता है? एक नया शब्द वापस आ गया है हमारे सामने। तो बेटा ये देखो, कार्नलाइट जो होता है वो फर्टिलाइजर्स में यूज होने वाला एक कंपाउंड है। It is used in fertilizers. Composition क्या? कंपोजिशन बेटा M G C L two dot K C L dot six H two O, ये हमारा कार्नलाइट का फॉर्मूला होता है जिसको हम याद रखेंगे। अब यहाँ पे क्या होता है बेटा, 1.5 मोल परसेंट हमारा के सी एल का मिलाया जाता है 98.5 mole percent M G C L two dot six H two O के साथ। मैम मोल मोल परसेंट क्या होता है बेटा? नेक्स्ट क्लास में जो छूटे हुए टॉपिक्स हैं हमारे, उनको एक एक टॉपिक को मैं कवर कराने वाली हूँ। उसमें हम लोग देखेंगे कि मोल क्या होता है। सोल्यूशंस हमारा थोड़ा बचा हुआ था जहाँ पे हम लोगों ने मोलारिटी मोलालिटी की बात नहीं की थी, तो वो हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर में देखने वाले हैं। अभी ये याद रखो, कार्नेलाइट के कंपोजिशन में K C L M G C L two dot six H two O मिला हुआ होता है। Next question, German silver is used to make decorative articles, coinage, medals, ornaments, etc. The name is given because of. तो आज हम लोगों ने जर्मन सिल्वर के बारे में तो पढ़ा ही था कि उसका कंपोजिशन क्या होता है, ठीक है, कितने उसमें मेटल्स होते हैं जो कंबाइंडली मिलकर अलॉय बना रहे होते हैं जर्मन सिल्वर का। और जर्मन सिल्वर में भैया सिल्वर तो नहीं होता, ठीक है, इसको जर्मन सिल्वर इसलिए बोला जाता है क्योंकि its appearance is like silver, ये सिल्वर के जैसा दिखता है, इसीलिए इसको बोला जाता है German silver. It's basically an alloy which looks like silver but does not contain silver. अब बताओ, सीमेंट डज नॉट कंटेन, तो बेटा यहाँ पे हम लोग कुछ नया सीखने वाले हैं। हम लोग सीमेंट का एक कंपोजिशन देखने वाले हैं कि बेसिकली सीमेंट में क्या-क्या मौजूद होता है, ठीक है। आंसर इसके बाद में बताएंगे, सबसे पहले देखते हैं क्या-क्या मौजूद होता है बेटा। तो यहाँ पे लाइम मौजूद होता है, ठीक है, सी ए ओ, ठीक है, इट्स लाइम। सिलिका मौजूद होता है S I O two, alumina मौजूद होता है A L two O three, iron मौजूद होता है F E two O three के फॉर्म में, और जिप्सम जो मैंने तुम लोगों को बताया था, plaster of Paris and gypsum, remember, तो gypsum C S O four dot two H two O मौजूद होता है हमारे सीमेंट के मेजर हमारा कंपोजिशन जो पोर्टलैंड सीमेंट होता है जो बहुत कॉमनली यूज होता है उसके कंपोजिशन में ये चीजें आ रही होती हैं, ठीक है, ये याद रखना। लाइम, सिलिका, एल्यूमिना, आयरन का ये ऑक्साइड और जिप्सम। जिप्सम में दो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस हेमीहाइड्रेट था जिसमें हाफ वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन था, इस चीज को भी याद रखना, ये मैंने पहले तुम लोगों को क्लास में बताया है। तो आंसर क्या होना चाहिए? आयरन होता है मैम, एल्यूमिनियम हो, एल्यूमिनियम बिल्कुल होता है मैम, कैल्शियम भी होता है मैम, सल्फर नहीं दिखा हमें वहां पे, ठीक है। एल्यूमिना के फॉर्म में एल्यूमिनियम होता है, ठीक है, A L two O three, iron F E two O three के फॉर्म में होता है, कैल्शियम हमारा सी ए ओ के फॉर्म में, लाइम के फॉर्म में मौजूद होता है, सल्फर मौजूद नहीं होता हमारे सीमेंट में, तो हम ये चीज को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइट्रोलिम, नया फिर से नाम, जो भी बेटा ऐसे इंपॉर्टेंट नाम है जो प्रीवियस पहले पुराने सालों में वन डे एग्जाम्स में आए हैं, जो मुझे लगते हैं इंपॉर्टेंट है, उनको मैंने कवर कराने की कोशिश की है। जब हमारा सारा साइंस का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तब मैं और बहुत सारे क्वेश्चंस का एक सीरीज लेकर आऊंगी बेटा, जहां पे हम लोग और ऐसे जो छोटे छोटे बहुत कॉमन कंपाउंड्स हैं जिनके नाम हमें पता होने चाहिए उनको लेकर आऊंगी। आज आप यहाँ पे कुछ ये नए कंपाउंड सीखो, ठीक है। तो nitrolime is a mixture of, तो बेटा नाइट्रोलिम भी हमारा एक ऐसा कंपाउंड है जो कि फर्टिलाइजर्स में यूज होता है, ये भी फर्टिलाइजर्स में यूज होने वाला कंपाउंड है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, किस तरह से बन रहा होता है ये, जब हम नाइट्रोजन को पास करते हैं ओवर कैल्शियम कार्बाइड तब हमें मिलता है C A C N two plus graphite. तो कहाँ है C A C N two plus graphite? ये रहा B, C A C N two plus graphite. Graphite क्या है? एक एलोट्रोप ही तो है कार्बन का। तो जब नाइट्रोजन को कैल्शियम कार्बाइड से पास किया जाता है तब हमें मिल रहा होता है C A C N two plus graphite, और इसी मिक्सचर को क्या बोलते हैं? नाइट्रोलिम बोलते हैं। फर्टिलाइजर्स में यूज होने वाला एक मिक्सचर होता है ये। Next question, the colour given by calcium to the flame is, हमारा जो कैल्शियम होता है वो कौन सा कलर देता है फ्लेम को? तो ये बताइए मुझे, क्या आपको पता है ये?
बेटा कंपाउंड्स में जो अलग अलग आयंस होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं, उनके डिटर्मिनेशन के लिए कुछ तरीके होते हैं, जिनमें से एक तरीका होता है फ्लेम टेस्ट का। फ्लेम टेस्ट में क्या होता है, कुछ स्पेसिफिक जो एलिमेंट्स होते हैं उनका बहुत स्पेसिफिक कलर होता है, ठीक है। कुछ कॉमन जो एलिमेंट्स हैं उनके स्पेसिफिक कलर्स के बारे में मैं तुम्हें पहले बता देती हूँ, ठीक है। इनको कोशिश करना याद रख लो क्योंकि ये स्पेसिफिक एलिमेंट्स हैं और ये बहुत ही कॉमन एलिमेंट्स हैं जिनके कलर्स बहुत स्पेसिफिकली हम लोगों को फ्लेम में दिखते हैं, ठीक है। तो लिथियम जो होता है वो क्रिम्सन रेड कलर की फ्लेम देता है, सोडियम हमारा ऑरेंज कलर की फ्लेम देता है, पोटेशियम जो होता है वो लाइलैक कलर की फ्लेम देता है, हल्का सा पिंकिश सा कलर होता है, वो होता है ना डिफरेंट शेड्स ऑफ पिंक, प्यार का पंचनामा देखी होगी, ये वाला पिंक नहीं वो वाला पिंक, तो उसमें से एक लाइलैक भी होता है, ठीक है। अब कैल्शियम जो होता है हमारा वो ऑरेंजिश रेड कलर देता है, या फिर इसको हम ब्रिक रेड भी बोलते हैं, ठीक है, ब्रिक रेड या ऑरेंज रेड कलर देता है। उसके बाद में जो हमारा रुबिडियम होता है वो भी एक अलग प्रकार का रेड कलर दे रहा होता है। स्ट्रॉन्शियम की बात करें तो वो टिपिकल स्कारलेट रेड देता है। लड़कियों को समझ में आ जाते हैं अलग अलग कलर्स, ठीक है, अलग अलग शेड्स। लड़कों के सामने रख दो तो ये भी रेड है ये भी रेड है, नहीं, अलग अलग रेड्स होते हैं, ठीक है। अब बेरियम जो होता है वो पेल ग्रीन कलर देता है, इसको हम एप्पल ग्रीन कलर के नाम से भी जानते हैं, स्पेसिफिक एप्पल ग्रीन कलर, ठीक है। जो हमारा कॉपर होता है वो हमें ब्लू ग्रीन कलर देता है, और जो हमारा लेड बचा हुआ है वो हमें ग्रेइश वाइट कलर देता है। ये कुछ कॉमन एलिमेंट्स हैं बेटा, इनके तुम्हें नाम पता ही होने चाहिए, नाम सॉरी, इनका जो कलर है ये जो फ्लेम में इंड्यूस करते हैं इसके बारे में तुम्हें आइडिया होना चाहिए। तो अब देखते हैं क्वेश्चन हमारा क्या पूछ रहा था हमसे। The colour given by calcium to the flame is, तो बेटा कैल्शियम का देखो यहाँ पे ब्रिक रेड या ऑरेंज रेड कलर होता है, आंसर जाएगा हमारा ब्रिक रेड, ठीक है। ब्लूइश ग्रीन कलर कौन देता है, कॉपर देता है। क्रिम्सन रेड कलर हमें कौन दे रहा था, लिथियम दे रहा था। वॉयलेट या फिर लाइलैक कलर हमें कौन दे रहा था, तो वो दे रहा था हमें पोटेशियम। तो इनको हम याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद calcium decomposes cold water into, तो इसका हमने आज एक और क्वेश्चन ऑलरेडी किया ही था कि जब भी कोई भी मेटल जो होता है वो वाटर में डिकम्पोज होता है तो वो रिस्पेक्टिव हाइड्रोक्साइड देता है, रिस्पेक्टिव हाइड्रोक्साइड देता है with the emission of hydrogen gas. Same equation आज मैं एक और क्वेश्चन में बता चुकी हूँ, यानी कि ये इंपॉर्टेंट है। कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करता है कैल्शियम, ये भी हम देख रहे हैं क्योंकि कैल्शियम रिएक्टिविटी सीरीज में बेटा थोड़ा नीचे आता है, इसीलिए थोड़ा ऊपर आ जाता है एटलीस्ट उन मेटल से कंपैरिजन में जिनको हॉट वाटर की ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है। तो ये तो कोल्ड वाटर से भी रिएक्ट कर जाता है, तो ये थोड़ा सा ऊपर ही आ रहा है। मैग्नीशियम वगैरह की बात करें तो उनको तो भैया हीट की ज़रूरत पड़ रही है पानी के साथ में रिएक्ट करने के लिए, ठीक है। ये कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करके हमें रिस्पेक्टिव हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन दे रहा होता है। इसी के साथ में हाइड्रोजन की हमने बात की थी कि हाइड्रोजन को किस तरह पहचानेंगे, तो कार्बन डाइऑक्साइड को भी पहचानने का तरीका मुझे यहीं से याद आ गया, क्योंकि जब ये जो लाइम वाटर है, लाइम वाटर भी क्या होता है हमारा कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड ही तो होता है, उससे जब हम CO2 को पास करते हैं तब हमें क्या मिल रहा था, ये भी एक बार मुझे बता देना, ठीक है। तो थोड़ी खुशी हो जाएगी, मिल्की अपीयरेंस क्यों मिल रहा था और फिर वो गायब क्यों हो जा रहा था, क्या ये याद है तुम लोगों को, तो एक बार बताना बच्चे। Next, which of the following metal ions plays an important role in muscle contraction? तो बहुत सारे ऐसे आयंस होते हैं, बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिनका हमारी बॉडी में एक बहुत स्पेसिफिक रोल होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक रोल होता है। हमने बायो में कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स पढ़े थे, ठीक है। मसल कॉन्ट्रैक्शन, मसल टिश्यू हमारा एक ऐसा टिश्यू होता है जिसकी एक प्रॉपर्टी होती है कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। जो कॉन्ट्रैक्शन प्रॉपर्टी होती है वो सिर्फ मसल टिश्यू के अंदर होती है, because उनके पास क्या होता है, कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन्स मौजूद होते हैं। अब कॉन्ट्रैक्टाइल जो प्रोटीन्स होते हैं, अब मसल जो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं वो किसकी वजह से करते हैं, तो वो करते हैं कैल्शियम की वजह से कॉन्ट्रैक्ट बच्चे। इसी तरह से अगर हम हीमोग्लोबिन की बात करें तो उसमें आयरन बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। उसी तरह से हमारे डीएनए वगैरह के कंपोजिशन में अलग एलिमेंट्स यूज़ हो जाते हैं, हमारी इम्यूनिटी के लिए अलग एलिमेंट ज़रूरी होते हैं। इन सब के बारे में हमने बायो में बात की थी, जो हमें याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एग्जाम्पल के फॉर्म में जो हमारा के यहाँ पे दिया हुआ है वो क्लॉटिंग में मदद कर रहा था, क्लॉटिंग में मदद करता है ये हमें, ठीक है। हर चीज़ को अपने दिमाग में बेटा अच्छी तरह से घुसाते हुए चलो, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। छोटी छोटी चीज़ों से chemistry और बायो का कंबाइन करके तुम लोगों को क्वेश्चन ऐसे मुंह पे ऐसे देंगे, बम्बार्ड करके देंगे, लेकिन हमें आना चाहिए, हमने एक एक चीज़ को पढ़ रखा है, ठीक है, तो हमें ये सारी चीज़ें आनी चाहिए। आज जो हम लोगों ने यहाँ पे बेटा क्वेश्चंस किए हैं, कुछ कुछ क्वेश्चंस थे जो हम लोगों ने क्लास में चैप्टर्स के बीच में कंप्लीट नहीं किए थे, कुछ ऐसे कंपाउंड्स के नाम थे जो हम लोगों को कभी हम लोगों ने सुने ही नहीं, वो स्पेशल नाम्स होते हैं, क्योंकि स्पेशल नाम होते हैं उनके, क्योंकि उनका कुछ स्पेशल रीज़न होता है और वो नॉर्मल लाइफ में हम उनके केमिकल नामों से उन्हें नहीं जानते, बल्कि उन नामों से जानते हैं। जैसे पर्ल ऐश पढ़ा, नाइट्रोलिम पढ़ा हम लोगों ने, कार्नेलाइट के बारे में पढ़ा, लेकिन आज हम लोगों ने कुछ नया सीखा है। कुछ ऐसे क्वेश्चंस देखे हैं जो पुराने पेपर्स में आए हैं, सिर्फ CDS के पेपर्स में ही नहीं आए, पुराने और भी डिफेंस के एग्जाम्स में आए हुए हैं, तो यहाँ पे आने की प्रोबेबिलिटी भी बन जाती है। ये तो सिर्फ हमने कुछ ही क्वेश्चंस किए थे, ठीक है। हम आगे, जब मैंने पहले ही बोला कि जब साइंस पूरा कंप्लीट हो जाएगा तब हम पूरे बहुत सारे क्वेश्चंस में एक साथ लेकर आऊंगी, जितना ज़्यादा क्वेश्चंस करेंगे उतनी ज़्यादा हमारी पकड़ बन जाएगी, है ना। तो उन सारे क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे। आज के क्वेश्चंस अगर नहीं भी बने हैं तो घबराने की बेटा कोई भी बात नहीं है, कुछ नया ही सीख कर जा रहे हैं हम यहाँ से, ठीक है। अब जो छोटे छोटे टॉपिक्स हमारे बचे हुए हैं वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करने वाली हूँ, ये मैंने पहले भी तुम्हें बताया था, ठीक है। छोटे छोटे बहुत सारे टॉपिक्स हैं, जैसे हमारा एवरीडे लाइफ में जो हमारा chemistry के छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं, ठीक है, वहाँ पे भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनके बारे में पढ़ेंगे, जैसे ऑयल ऑफ विंटरग्रीन क्या होता है, ठीक है, ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो यूज़ होती हैं डेली लाइफ में, जिनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस आ सकते हैं, वो हम कवर करेंगे। बायोमोलिक्यूल्स एक चैप्टर है जिसमें से क्वेश्चंस आए हैं पुराने CDS के पेपर्स में, ज-, जब मैंने देखा तब उससे कुछ कुछ क्वेश्चंस उठकर आए हैं, इतने फ्रीक्वेंटली नहीं आए हैं लेकिन आए हैं, तो उसका जो पोर्शन कंप्लीट करना है अपन वो करेंगे। सोल्यूशंस वाले चैप्टर में से जो मोलैरिटी मोलैलिटी वाला कंसेप्ट बचा हुआ था उसको देखेंगे। मोल्स हम लोगों ने समझ ही लिए थे क्या होता है, अब जो मोलैरिटी मोलैलिटी वाला कंसेप्ट है हम उसको देखेंगे। और भी कुछ एक दो जो छोटे छोटे से टॉपिक्स बचे हुए हैं उनको कवर करते हुए हम पूरे chemistry को बंडल अप करेंगे और फिर शुरू-, शुरुआत करेंगे हमारे सबसे प्यारे सब्जेक्ट की, जो कि होने वाला है फिजिक्स, ठीक है। डर लगता है क्लासेस के बाद में नहीं लगेगा, ठीक है, उसको भी हम फोल्ड कराएंगे। बायो और chemistry हमारा एकदम खत्म होने की कगार पे, बायो तो हो चुका है, chemistry भी ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है। तो भाई एग्जाम आता जा रहा है पास, तो एक ही चीज़ बोलूँगी, हर एक चैप्टर के जितने कंसाइज से कंसाइज नोट्स हों वो बनाना और रिविजन हमेशा ही करते रहना बेटा। रिविजन यानी कि हमारा रिविजन सारे कंसेप्ट का बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, उसके ऊपर ध्यान देना, हम मेहनत करते रहो, यही वक्त है जब मेहनत कर सकते हो बच्चे, ठीक है। तो अपना ध्यान दो और आज की क्लास हम ख़त्म करते हैं। वंदे मातरम।